Welcome to sports Yaari. और olympics की तरह ही paralympics पर भी हमने कहा था भाई फोकस रहेगा, नजरें रहेंगी। और जैसे आज भी हमने आपको बताया कि किस तरीके से एक मेडल पक्का हो गया, लेकिन उस मेडल को और ज़्यादा बेहतर करने के मौके हैं। कल के दिन पर जी क्या क्या हैं, दो आपके एक तरीके से मेडल इवेंट्स, मेडल के मुकाबले दो रहेंगे, उस पर पूरी डिटेल में बात करेंगे हम क्या क्या आपके इवेंट्स हैं और थोड़ा जो आज रही उस पर भी चर्चा करेंगे। तो हमेशा की तरह जैसे हमने olympics में किया था, कोशिश ये रही कि इसी तरीके से paralympics में भी जो लगातार हम आपके साथ अपडेट्स, शेड्यूल ये सब शेयर करते रहें। तो bhavina patel जी, धीरज भाई, जिस तरीके से आज के दिन की हाईलाइट भी वही रही हमारी तरफ से, टेबल टेनिस में पहली खिलाड़ी रही paralympics में जिन्होंने एक मेडल भी अश्योर किया है, सेमीफाइनल तक भी पहुंची है। तो कल का जो दिन है उन्हीं से शुरू भी होता है और टीवी स्क्रीन पर आप एक शेड्यूल जो है वो पूरा देख भी सकते हैं। जैसे कि छह बजकर दस मिनट पे विमेन सिंगल्स क्लास फोर, जो अलग अलग क्लास रहती है इसमें, उसके मुकाबले में सेमीफाइनल मुकाबले में bhavina Patel हैं। और धीरज भाई इनसे क्या आप उम्मीद करते हैं, क्योंकि ओपोनेंट जैसे आप भी बता रहे थे कि चाइनीज ओपोनेंट है, लेकिन अभी तक का जो कैंपेन है, पहले मुकाबला हारी, उसके बाद जिस तरीके से वापसी करी है अपने से, जो वर्ल्ड रैंकिंग्स में कहते हैं कि एक के बाद एक तो टफ कंपटीशन के सामने था, लेकिन अभी तक सबको पार पाते हुए आई है।
बस मनोज, सबसे बड़ी बात है कि जो पहला मुकाबला ही था, जैसे आपने देखा कि उनका चाइनीज खिलाड़ी से था जो कि फाइव टाइम की गोल्ड मेडलिस्ट थी, उन्हीं से हारी थी।
हम्म जी
और अब जो कल मुकाबला उनका जो सुबह छह बज के दस मिनट पर है, वो भी चाइनीज खिलाड़ी से ही है।
हम्म जी
पर थोड़ा सा ये है क्योंकि चाइना से हारे थे तो थोड़ा एक वो मन पे आपके रहता है। बाकी उसके बाद अगर आप देखें तो वो जिससे भी खेली हो, चाहे वो ग्रेट ब्रिटेन की खिलाड़ी हो, चाहे वो ब्राजील की खिलाड़ी हो, इवन आज जो सर्बिया की खिलाड़ी थी, लगातार वो जीतते आ रही है। उन्होंने वर्ल्ड नंबर टू को हरा दिया, वर्ल्ड नंबर एट और नाइन सबको हरा के जिस हिसाब से आई है। तो अभी जो उनका सफर लग रहा हो, सबसे बड़ी बात है कि ऑलरेडी इतिहास उन्होंने रच दिया है, क्योंकि वो पहली भारतीय महिला बन चुकी है जिनके मेडल
हम्म जिनको मेडल जो है कंफर्म हो गया। लेकिन वही है कि हम जो बात करेंगे भाई यहाँ से आपको मेडल और ज्यादा, जैसे हम कहते हैं कलर बेटर करना है उसका, तो कल वो उसके लिए जो मुकाबला है छह बजकर दस मिनट, और जैसे कि हमने olympics में भी किया था तो आपको मुकाबले के बाद भी अपडेट देंगे।
टेबल टेनिस में।
और अभी तक जो है टेलीवाइज भी किया जाएगा, क्योंकि काफी लोग बोलते हैं देखने को नहीं मिला, तो डीडी स्पोर्ट्स पर जो है ये मुकाबले आपको देखने को भी मिलेंगे। तो अगर आप देखना चाहते हैं, हाँ हाँ यू आपको लाइव इवेंट अगर फॉलो करना है तो आप डीडी स्पोर्ट्स जैसे प्रसार भारती यूट्यूब बोला धीरज भाई ने वहां पर भी।
इवन यूट्यूब का चैनल जो है प्रसार भारती, आप उसमें भी देख सकते हैं।
उसके बाद जो अगला मुकाबला है वो है छह बजकर अड़तीस मिनट आर्चरी में मेंस इंडिविजुअल कंपाउंड ओपन। यहां पर वही अगेन एलिमिनेशन राउंड, जैसे हमने देखा था कि olympics में भी यहां से शुरुआत हो गई राउंड्स आपके, फिर जैसे जैसे आप आगे प्रोग्रेस करते रहोगे तो आपके वहां से चांसेस बनेंगे। यहां पर आपके श्याम सुंदर जी हैं, वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं।
बीकानेर से आते हैं और बीकानेर से आते हैं, इनकी जर्नी भी बड़ी रोमांचक सी है। अगर आप देखें तो बहुत ही गरीब घर से आते हैं। इनके पिताजी सब्जी का जो स्टॉल होता है वो लगाते हैं, बहुत गरीब घर से आते हैं और यहाँ तक का सफ़र तय करना एक अपने आप में ही उनके लिए। और इनकी जो रैंकिंग अभी 21 नंबर की है, इतनी अच्छी रैंकिंग नहीं है, बट उम्मीदें कल इनसे भी है।
हम्म, बिल्कुल।
अगला फिर मुकाबला अगेन आर्चरी में ही, जैसे हम कहते हैं कि अलग अलग लॉट्स में, तो इन्हीं का राकेश कुमार जी हैं, वो भी अगेन कंपाउंड ओपन में वन बाई सिक्सटीन एलिमिनेशन में वो आपको दिखेंगे आठ बजकर बावन मिनट।
लेकिन मनोज इनकी हाँ, राकेश कुमार जी की अच्छी खासियत यह है कि इन्होंने अपना करियर बेस्ट दे दिया यहाँ पे आके। आप अगर देखेंगे paralympics में आते हैं वो, उन्होंने अपना करियर बेस्ट दे दिया है और नंबर तीन इनकी जो अभी है करंट स्टैंडिंग नंबर तीन पर है, कल नंबर तीन पे किया इन्होंने और अपना बेस्ट देने के बाद।
जो फिनिश के क्वालिफिकेशन राउंड में जो फिनिश किए हैं। फिर जी साढ़े तीन बजे एक और जो मेडल का मुकाबला है, वहां पर again javelin throw F fifty seven final. और जेवलिन थ्रो जब हम बोलते हैं तो ऑब्वियसली आप देख रहे होंगे कि अलग से मुस्कान भी चेहरों पर आई, क्योंकि olympics में जो आपका गोल्ड, जो आपका एक सूखा खत्म, और जेवलिन paralympics में भी हमारे लिए एक इवेंटफुल इवेंट रहा है। वहां पर जब हम देवेंद्र झझरिया की बात करते हैं, उन्होंने लगातार आपको मेडल्स दिलाए हैं, गोल्ड मेडल्स दिलाए हैं। तो यहाँ पर जी है रंजीत भाटी एफ फिफ्टी सेवन, जो अलग अलग कैटेगरीज रहते हैं उसके बाद एफ फिफ्टी सेवन और रंजीत भाटी जी यहाँ पर भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे।
मनोज बहुत कम उम्र है इनकी, चौबीस साल के हैं ये, और इनका भी जोश जो है ना, आप कह सकते हैं हरियाणा से हमारे नीरज चोपड़ा जी भी आते हैं, ये भी हरियाणा से आते हैं, और इनका जोश भी जो है ना बहुत ही काबिल तारीफ है कि ये जेवलिन को लेके बहुत ज़्यादा, क्योंकि दो हज़ार बारह में एक एक्सीडेंट के दौरान इन्होंने मतलब कह सकते हैं ना थोड़ा डिसेबिलिटी आ गई अपने पैरों पे, जिसकी वजह से थोड़ा इनको तकलीफ हुई।
जी। हम्म।
इनका जो सपना था, जैसे मैं देख रहा था रंजीत भाटी जी का, आर्मी में जाने का इनका सपना था, और बाद में इनके साथ ऐसी हालत हुई कि इनको लगा कि यार मैं शायद लाइफ में कुछ कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि एक्सीडेंट होने के बाद इन्होंने लाइफ में सोचा नहीं था। बट उसके बावजूद इनके हौसले बड़े बुलंद है। इनके वीडियोज़ मैंने देखे कि ये बहुत मतलब डिसेबिलिटी होने के बावजूद जिस तरह से करते हैं।
जिंदा दिली जैसे कहते हैं कि भाई जिंदा दिल हैं और पूरे अपना जो है बेस्ट एफर्ट यहाँ पर देना चाहते हैं। तो एक बार आप स्क्रीन पर फिर से दिखा दीजिए, सारे इवेंट्स में एक एक करके बता देता हूँ आपको कि भाई आपके पास चार जो इवेंट्स हैं उनकी टाइमिंग्स भी आप देख सकते हैं और ये आप olympics जो है paralympics जो है फॉलो भी कर सकते हैं। साई मीडिया लगातार, जैसे olympics से भी आपने देखा था कि इनकी कवरेज रहती थी, यहाँ पर आपको शेड्यूल्स भी मिल जाते हैं। बाकी हम वीडियो भी आपको बनाकर जो है बताते रहेंगे। छह बजकर दस मिनट में टेबल टेनिस का मुकाबला, मेडल के लिए मुकाबला होगा। मेडल का कलर आप और ज्यादा बेटर कर सकती हैं। Bhavina Patel उनका मुकाबला है सेमीफाइनल टू में। छह बजकर अड़तीस मिनट पर आर्चरी के मुकाबले शुरू हो जाते हैं। Men's individual compound open one by sixteen elimination, छह अड़तीस पर श्याम सुंदर पार्टिसिपेट करेंगे, आठ बावन पर राकेश कुमार पार्टिसिपेट करेंगे और फिर साढ़े तीन बजे जेवलिन थ्रो का फाइनल है एफ फिफ्टी सेवन कैटेगरी का एथलेटिक्स में, जहां पर रंजीत भाटी जो हैं वो भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। तो फिलहाल अभी आपसे इजाजत लेते हैं। ये थे आज के दिन की अपडेट और लगातार जैसे कल मुकाबले भी हैं, मेडल, मेडल इवेंट्स भी हैं, तो उनके साथ भी आपके साथ जुड़ते रहेंगे हम। जो भी अपडेट वहां से आएगी तो आप इसी तरीके से अगर आपको इन्फॉर्मेशन और वीडियो पसंद आ रहे हैं तो लाइक जरूर करें, शेयर भी करें, Sports Yaari को Subscribe भी करें। इसी तरीके से तमाम जो अलग-अलग खबरें वो लेकर आपके साथ जुड़ते रहेंगे।